Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब बात करें जहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में। सी मेंबर्स, यहाँ पे पार्ट वन आ चुका होगा, अगर नहीं देखा है वो जाके जरूर देखिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस की है। All in all retail investor मैंने आपको सही टाइम पे बहुत बार एवरेज करवाया था। I am sure मैंने आपको बोला था अभी रुक जाओ, अभी रुक जाओ, एवरेज मत करना, और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अभी निफ्टी को एवरेज करने का सही मौका है जब निफ्टी पंद्रह हज़ार सौ के आसपास आया था। ओके, तो हमेशा देखिए चैनल को अगर मिस करते हैं फॉलो करने का मेरे भाई आप प्रॉफिट मिस कर सकते हैं, आप यहाँ पे काफी अच्छी चीजें, ठीक है, अच्छे लेवल पे स्टॉक मिस कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो अगर चैनल को फॉलो नहीं करते फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, फटाफट पॉइंट पे आ जाते हैं, इंपॉर्टेंट डिस्कस कर लेते हैं। अब मैं बस आज बहुत सारे लोगों की क्वेरीज है, ठीक है, स्टिल मैंने आज ट्राई किया है डिफरेंट क्वेरीज लेने की अलग-अलग व्यक्तियों से, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज है, एफआई ने आज खरीदारी की है। ये नंबर भले छोटा है डेफिनेटली, लेकिन नंबर पॉजिटिव है, वो आप समझो। ओके, और मैंने आपको बताया था कि अगर निफ्टी को सोलह हज़ार चार सौ या सोलह हज़ार पाँच सौ ब्रेक करना है तो निफ्टी के अंदर, यानी कि आप बोल सकते हैं मार्केट के अंदर एफआई को जरूर खरीदारी करनी पड़ेगी। अगर वो करते हैं तो ही मार्केट ऊपर जाएगा। ठीक है, तो अभी भी यहाँ पे सोलह हज़ार चार सौ पाँच सौ नहीं आया है और आज एफआई के नंबर आ चुके हैं। अगर ये कल भी पॉजिटिव रहते हैं, चांसेस है मार्केट ऊपर जा सकता है। अब मैं बस one of the worst result in share market आप ये कंसिडर कर सकते हैं। BEPL का स्टॉक के रिजल्ट बहुत ही बेकार है। कंपनी की प्रॉफिट बढ़ा है, माफ कीजिएगा, कंपनी का सेल्स बढ़ा है, आप ईयर टू ईयर बेसिस पे कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट, ठीक है, पूरे साल के अंदर डिक्रीज हुआ है या क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने जाए तो डिक्रीज हुआ है। तो एक सिंपल सा सवाल पूछ रहे थे कि रिटेल निवेशक के सर अभी क्या करना चाहिए, आपका one of the hot favourite stock है, रिजल्ट तो बेकार आ रहे हैं, क्या हो सकता है, कहां तक जा सकता है। तो जी पहले आपको बताना चाहूंगा, ये रिजल्ट ड्यूरिंग द मार्केट आ चुके थे, उसी के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बजे के आसपास ये स्टॉक फॉल भी हुआ था। ठीक है, अब रिजल्ट तो डेफिनेटली वीक है, लेकिन मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा डेटा। ये डेटा अप्रैल में आया था और माना ये जा रहा है कि कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ पॉजिटिव रह सकता है BEPL का स्टॉक को। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो इनका फ्यूचर अर्निंग एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक यहाँ पे थ्री जीरो फोर करोड़ तक जाती हुई आपको दिखाई दे सकती है। प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है एफ वाई ट्वेंटी टू के एंड तक। कितने एंड तक, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही आ, बोलते हैं ना कि एबीएस, ठीक है, उस पर कंपनी काफी हद तक वर्क करी है, सेल्स करती हुई दिखाई दी है। अब इसके डेटा के प्रॉपर स्क्रीनशॉट मैं आपको दूसरे वीडियो में प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, लेकिन ऑल इन ऑल आप ये समझो कि कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ पॉजिटिव है। और आप ये भी समझ सकते हैं, देखो स्टील कंपनी के नंबर चलो वीक है, मान लिया कंपनी के नंबर वीक है, लेकिन स्टॉक बहुत ही कम पी पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है, तो इतना खराब भी नहीं है।
ओके, अब हो क्या सकता है वो समझो। रिजल्ट तो डेफिनेटली वीक है, तो कहाँ तक जा सकता है, तो स्टॉक 100 तक जा सकता है। तो यहाँ पे जो स्विंग बनाया था स्टॉक ने, वहाँ तक ये स्टॉक के चांसेस है आ सकता है, लेकिन स्टिल ये होल्ड का है, ठीक है। कंपनी क्वालिटी कंपनी है, कोई इश्यूज है नहीं, सिर्फ हमको सही लेवल पे एवरेज करनी इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है, ठीक है। अगर आप मेंबर्स देखो, BEPL भी हो जाता है, एक गेरवेयर hi tech, I am sure आपको पता होगा गेरवेयर हाईटेक, बहुत सारे बोले थे कि सर फंस गए। देखो गेरवेयर हाईटेक अगर देखोगे ना तो आज साढ़े आठ सौ पे है, ठीक है। यहाँ पे जब एनएससी के अंदर लिस्टेड हुआ था 879 पे था, 600 पे आया था, उसके बाद ये वापस साढ़े आठ सौ पे आ चुका है। ये चांसेस है कि ये स्टॉक ऊपर जा सकता है। वैसे ही थोड़ा टाइम दो स्टॉक को, ये भी स्टॉक ऊपर जाता हुआ आपको दिखाई दे सकता है, ठीक है। अभी के लिए अगर पूछे सर मैंने एवरेज किया है, तो आप एवरेज क्वांटिटी एग्जिट कर सकते हैं, थोड़ा वेट कर लीजिएगा। स्टॉक में चांसेस बहुत ही कम है कि ये 90 के नीचे जाए, हालाँकि ये 100 तक तो जा सकता है, चांसेस है, लेकिन थोड़ा वेट एंड वॉच कर लीजिएगा। और यस रिजल्ट वीक है, बट स्टिल मुझे, अ, 8 या 9% से ज्यादा नीचे फॉल नहीं दिखाई दे रहा स्टॉक के अंदर। YES BANK, देखो कोई व्यूअर्स से पूछा था कि सर क्या YES BANK अभी टर्न अराउंड होता हुआ दिखाई दिया, क्या YES BANK में इन्वेस्टमेंट करना सही है? देखो YES BANK के अंदर आप देख सकते हैं पहले तो कि YES BANK इन्वेस्टमेंट करने वाला है जेसी फ्लावर्स आर के अंदर, ठीक है, 20% का स्टेक लेने वाला है। अब मेंबर्स आई थिंक कुछ न्यूज में कंफ्यूजन है, ठीक है। आप ये समझो कि all in all Yes Bank की जो बैड लोन्स है, ठीक है, YES BANK की जो बैड लोन्स है वो कम होती हुई आपको दिखाई दे सकती है। और वैसे भी यहाँ पे एक और न्यूज है कि YES BANK यहाँ पे one billion dollar fund raising करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो YES BANK के अंदर कुछ ना कुछ अभी पॉजिटिव न्यूज आना स्टार्ट हो सकती है। अब मेंबर्स ये समझो कि YES BANK कभी भी फट सकता है। यस डेफिनेटली मैं जो वर्ड बोल रहा हूँ सही बोल रहा हूँ, YES BANK कभी भी फट सकता है। अब फटेगा कैसे वो देखो, जैसे कि यह स्टॉक बीच में थर्टी फर्स्ट मार्च को 12 पे था, सडनली ये 16 पे चला गया था विद इन 15-20 डेज के अंदर। वैसे ही ये स्टॉक फट सकता है कभी भी। अगर कोई लॉन्ग टर्म के लिए ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। देखो स्टॉक की डाउन साइड बहुत ही लिमिटेड है, ये तो पता चल चुका है सभी को, ठीक है। स्टॉक ने बहुत बार यहाँ पे टाइम पास किया 12 पे, तो डाउन साइड लिमिटेड है, चांसेस है ये फट सकता है। अगर ये फटा तो 16-18 तक ये स्टॉक जा सकते हैं, वहां पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ठीक है। अब फटेगा का ये कहना मेरे लिए भी मुश्किल है। आप ये समझो साल भर के अंदर कभी ना कभी फटेगा, और फटेगा तो आपके जितने दूसरे स्टॉक रिटर्न देंगे वैसे ही रिटर्न देके जा सकता है, ठीक है। जैसे कि एशियन पेंट्स, रिलैक्सो, फलाना ढिमकाना, वैसे ये रिटर्न देके जा सकते हैं। तो डाउन साइड लिमिटेड है, अपसाइड है, तो अगर किसी को ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं।
अदानी विलमार, देखो अदानी विलमार के अंदर न्यूज है कि अदानी विलमार यहाँ पे एडिबल ऑयल के price thirty rupees per litre decrease करता हुआ दिखाई दिया है। अब सी ये न्यूज डेफिनेटली बहुत सारे बोलेंगे न्यूज पॉजिटिव नहीं है, लेकिन देखो डिमांड एंड सप्लाई इंपॉर्टेंट होती है। अगर प्राइस बढ़ जाती है तो मेरे भाई सप्लाई भी तो, डिमांड भी तो घटेगी ना, ठीक है, प्राइस बढ़ेगी डिमांड घटेगी, तो उल्टी यहाँ पे अगर प्राइस नीचे आ जाती है डिमांड बढ़ सकती है, ठीक है। और ये प्राइस, ये जो न्यूज थी ड्यूरिंग द मार्केट आ चुकी थी, अगर नेगेटिव इंपैक्ट होना होता तो हो जाता, ठीक है। तो कोई ज्यादा नेगेटिव है नहीं। बहुत सारे पूछे थे कि सर इसका ईयर भर का टारगेट क्या है, यहाँ पे किसी ने पूछा था तो मैं इसमें कवर कर देता हूँ। ए डब्ल्यू एल का ईयर भर का टारगेट मेरे हिसाब से जैसे ये ए की स्टेज से बाहर आएगा बी सेगमेंट से स्टॉक आठ सौ हजार तक जा सकता है। तो हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे, ठीक है। अभी के लिए साइडवेज हो चुका है, वापस ब्रेकआउट होने के बाद ये वापस ब्रेकआउट हो सकता है, थोड़ा वेट कर लो। स्लो एंड स्टडीली ब्रेकआउट हो रहा है, चांसेस से ऊपर जा सकता है। 600 के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है स्टॉक के लिए, तो अभी के लिए स्टॉक साइडवेज है। अब अगली बात हो जाती है हिंडलको की। देखो हिंडलको के अंदर न्यूज पॉजिटिव आना स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। ये लोग पार्टनरशिप करते हुए दिखाई दिए हैं और एंट्री करते हुए दिखाई दिया हिंडलको एरोस्पेस सेक्टर के अंदर। अब न्यूज पॉजिटिव है, ठीक है, चांसेस है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो बहुत सारे पूछे थे कि सर हिंडलको में क्या करना चाहिए, ठीक है। देखो स्टॉक में तो वीकनेस डेफिनेटली है, लेकिन शॉर्ट टर्म का जो टाइम फ्रेम है, short term within a month और टू, तो स्टॉक में ऊपर ट्रेंड आना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अगर आप पूछे सर एवरेज करूँ, छोटी क्वांटिटी एवरेज कर सकते हैं, चांसेस है कि स्टॉक शायद यहाँ पे 430, 440 तक जा सकते हैं। तो अगर आपकी एवरेज प्राइस नीचे आ जाती है आप एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। तो न्यूज़ पॉजिटिव है, जाना तो जरूर ऊपर चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए, और स्टॉक ट्राई कर सकते हैं। ये ब्रेकआउट भी वैसा दिखाई दे रहा है तो ऊपर जा सकता है। रिलायंस जियो मेंबर्स, अब रिलायंस जियो के अंदर यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। 5G spectrum का जो है वो यहाँ पे ऑक्शन होता हुआ दिखाई दिया है। इसमें सबसे हाईएस्ट जो बिड है वो रिलायंस जियो की है। अब इसके अंदर देखने जाए तो बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया, Reliance, Idea, Bharti Airtel and Adani. Okay, Adani को बहुत ही छोटी बिड चाहिए। आप ये समझो कि जो एक फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है, 5G के लिए, वो फ्रीक्वेंसी बहुत छोटी चाहिए अदानी को, तो उसने छोटी बिड लगाई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, 250, माफ कीजिएगा यहाँ पे हंड्रेड की, ठीक है, रिलायंस जियो ने 14,000 करोड़ की लगाई है, Vodafone Idea 2,200 crore and Bharti Airtel 5,500 crore की। तो रिलायंस जियो काफी बड़ी बिड लगाता हुआ दिखाई दिया है। अब रिलायंस के अंदर अगर पूछने जाए कि सर क्या होता हुआ दिखाई दिया, मेरे भाई साइडवेज है, टाइम पास कर रहा है, आप ये समझो। आ, हमेशा ये ध्यान में रखना चाहिए कि फॉल अगर कोई स्टॉक का होता है तो उसको रिकवरी वन शॉट में तो नहीं होती, या तो वो टाइम स्पेंड करके रिकवरी करेगा जैसे कि रिलायंस कर रहा है, या फिर फॉल होने के बाद पुल बैक ऐसे डब्ल्यू पैटर्न करके रिकवरी करेगा।
ठीक है, अब ये टाइम स्पेंड करके रिकवरी कर रहा है। आप ये समझो जब तक कि यहाँ पे 2480 का लेवल नहीं ब्रेक हो जाता तब तक रिलायंस ऊपर नहीं जाएगा। ओके, तो अभी के लिए रिलायंस की न्यूज पॉजिटिव है, लेकिन हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे रिलायंस के अंदर। No average no fresh buy. तो मैं बस ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। अब फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हुए दिखाई दिए। ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन आ जाता है अदानी ग्रीन का। देखो अदानी ग्रीन के अंदर किसी ने पूछा था कि सर एक साल के टारगेट क्या हो सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे अदानी ग्रीन एंड ट्रांसमिशन के, देखो भाई ट्रांसमिशन के तो मैं कोई गारंटी नहीं ले सकता। अदानी ट्रांसमिशन ऑलरेडी 52 एक हाई पे चल रहा है, आप देख सकते हैं 52 एक हाई, कोई टारगेट नहीं है मेरे भाई, फॉलिंग में टारगेट होते हैं, अप साइड पे कोई मेरे टारगेट नहीं है, ऊपर मैं फंसाना बिल्कुल भी नहीं चाहता, तो मैं अदानी ट्रांसमिशन के अंदर कोई प्रॉपर नहीं बोल सकता कहां तक जा सकता है। ठीक है, और अदानी ग्रीन की बात करनी चाहिए तो अदानी ग्रीन 3000 तक जा सकता है। ठीक है, क्योंकि यही एक स्टॉक है जो बहुत ज्यादा पीटा हुआ है। अब यहां पे चांसेस है कि ये बंदा ऊपर जा सकता है। ठीक है, तो अदानी ग्रीन को आप फोकस कीजिएगा, 3000 तक के टारगेट है और एक साल में डेफिनेटली 3000 तक जा सकता है। अब वो आज जाए कल जाए कहना मुश्किल है, लेकिन वो जा सकता है। सी ए डब्ल्यू एल का मैंने आपको यहाँ पे ऊपर समझा दिया है, अदानी विलमार यहाँ पे देखो समझा दिया है, थोड़ा वीडियो रिवाइंड करो मिल जाएगा। किसी ने पूछा था कि स्ट्रेटजी है क्या केपीआईटी के अंदर। देखो आप कौन सी स्ट्रेटजी पूछ रहे हो, ठीक है, वो मेरे को समझा दो मेरे भाई, शॉर्ट टर्म की, लॉन्ग टर्म की, मिड टर्म की क्या स्ट्रेटजी पूछ रहे हो। ओके, लेकिन अगर बात करने जाए कि सर लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है तो पॉजिटिव है, लेकिन मैं इसकी जगह पे इन्फोसिस को ऐड करना पसंद करूंगा या माइंडट्री को या एलटीआई को। ठीक है, ये कचरे से बेटर मैं उसको ऐड करना चाहूंगा। तो अगर इसको ऐड करना है तो एवरेज वाले एवरेज कर सकते हैं, फ्रेश बाई मैं बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं करता। देखो एवरेज क्यों पॉसिबल है वो समझो, 200 डेमा है, ये जो आपको ब्लू कलर की लाइन दिखाई दे रही है ना, मैंने हमेशा आपको बार बार बोला है, हर बार बोला है, जो रिटेल निवेशक है, ठीक है, वो समझो कि स्टॉक ने ये बेस्ट लेवल होता है 200 डेमा स्टॉक को बाय करने के लिए, एवरेज करने के लिए, ठीक है। लेकिन लॉन्ग टर्म की ट्रेजेक्टरी इससे सेफ हो जाती है माइंडट्री की, एलटी की, इसकी वजह से। बाकी केपीआईटी बुरा नहीं है करंट लेवल से फ्रेश बाई, ठीक है, लेकिन मेरे को विश्वास दूसरे स्टॉक पे ज्यादा है। ओके, बाकी एवरेज पॉसिबल है। देखो एल एन टी हम लोगों ने कोई भी वीडियो में कवर नहीं किया है, ठीक है, तो हम लोग एल एन टी कवर कर सकते हैं। और ए डब्ल्यू एल के टारगेट मेरे भाई 1200 हमारा फिक्स है, 1000 टू 1200 फिक्स है, ठीक है। अब कोई पूछ रहा था कि एल एन टी बाय करे क्या यहां से फ्रॉम द करंट लेवल, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं एल एन टी कैसा है, कहां पे ट्रेड करा है।
देखो एक बात समझो, एल एन टी का बेस्ट बेस्ट लेवल होता है 1400, कितना? 1400। ये बेस्ट लेवल अगर आप मिस करते हैं ना मेरे भाई, बहुत सारी चीजें मिस कर सकते हैं। अब ये 1400 पे नहीं आया वो अलग चीज है, क्योंकि 1500 के नीचे है ये बाउंस बैक कर गया, अगर वहां पे रहता तो पॉजिटिव था। अब अगर करंट लेवल से पूछो, यस पॉजिटिव है। देखो क्यों, स्टॉक ने 200 डेमा के ऊपर ये सस्टेन कर लिया है, क्लोजिंग दी है, ये चीज पॉजिटिव है। स्टिल मैं बोलूंगा मेरे भाई वेट कर लो रिजल्ट तक का, रिजल्ट नजदीक में है, यहाँ पे है रिजल्ट twenty six of July, result तक का वेट कर लो, उसके बाद की जो मोमेंटम आएगी हम लोग देखेंगे, ठीक है। बाकी स्टॉक पॉजिटिव है लेकिन रिजल्ट तक का वेट कर सकते हैं। अफेल, देखो कोई पूछ रहा था कि अफेल हिंडल को मैंने बता दिया मेरे भाई, हिंडल को कहां तक जा सकता है, ठीक है। अफेल, अफेल के बारे में बताए टारगेट क्या हो सकते हैं। देखो अफेल एक बात समझो, मैंने as a bottom out stock बताया था, अगर आप हमारे वीडियो रेगुलरली फॉलो करते होंगे, ठीक है, तो मैंने बहुत बार आपको अफेल का स्टॉक अभी रिसेंटली बॉटम आउट बताया था। आप वहां पे नहीं खरीदोगे, अभी खरीदोगे तो आप पछताओगे ना, ठीक है। 1000 पे देता हूं स्टॉक 1100 पे ऊपर चला जाता है। अब शॉर्ट टर्म अगर बात करने जाए तो मेरे भाई कोई टारगेट नहीं है शॉर्ट टर्म के, यस कोई टारगेट नहीं है। पता है क्यों? जब तक कि 1100 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे देता तब तक ये रेंज बाउंड स्टॉक है। 1100 के ऊपर जाते ही सीधा 1300, 1400 तक जा सकता है स्टॉक, सीधा बहुत ही वन शॉट में चला जाएगा, मतलब अब ये समझो एक महीने के अंदर। तो 1100 के ऊपर क्लोजिंग आने दो स्टॉक की, क्लोजिंग यानी कि मार्केट क्लोज होने के पर ये स्टॉक 1100 के ऊपर ट्रेड करता है तो ठीक है, तो सीधा 1300 जा सकता है। तो अभी के लिए वेट एंड वॉच कर लो, नो शॉर्ट टर्म बाय, दो दिन के लिए तीन दिन के लिए कोई बाय नहीं। Trident, देखो कोई पूछ रहा था Trident, अभी पता नहीं क्या पूछ रहा था, यहां पे है देखो, I have a shares at the price of 55, future perspective क्या है Trident का? मेरे भाई बहुत ही स्ट्रांग है फ्यूचर, कोई बेकार फ्यूचर नहीं है स्टॉक का, स्ट्रांग फ्यूचर है। और मैंने आपको बोला था 40 के ऊपर नहीं जाएगा, नहीं गया ना, ठीक है। ये होती है एनालिसिस। ओके, अब फ्यूचर पर्सपेक्टिव तो पॉजिटिव है, फ्यूचर में कोई इशू नहीं है, लेकिन स्टिल मैं आपको बोलूंगा रिजल्ट का वेट कर सकते हैं, उसके बाद बाय कीजिएगा, रिजल्ट नजदीक है और शायद रिजल्ट से पहले ये जाएगा भी नहीं 40 के ऊपर, अगर जाता है 40 42 तक मैक्स जा सकते हैं, उससे ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। तो सेफ साइड के लिए हम लोग रिजल्ट का वेट करेंगे, उसके बाद देखेंगे स्टॉक में करना क्या है। ये डाउट क्लियर? बाकी लॉन्ग टर्म के लिए पॉजिटिव स्टॉक है और यस अगर रिजल्ट पॉजिटिव आते हैं या स्टेबल भी आते हैं तो करंट लेवल बेस्ट हो जाता है स्टॉक में ऐड करने का। विकास ग्रुप, देखो कोई पूछ रहा है कि Vikas life care and Vikas दूसरा एक स्टॉक है विकास का, दोनों देख लेते हैं हम लोग वन बाय वन।
देखो विकास एक आप ये समझो टाइम पास कर रहा है, ठीक है, स्लो एंड स्टेडीली एक टाइम पास कर रहा है, रेंज बना रहा है। आप ये समझो कि रेंज इसकी है चार रुपए से लेके छह रुपए तक की एक रेंज है, ठीक है, एक रेंज के अंदर टाइम पास करे और कुछ नहीं है। फ्यूचर पॉजिटिव है, इथेनॉल ब्लेंडिंग ये लोग भी काम कर रहे हैं, जहां तक मैंने सुना है इन लोगों ने कुछ प्लांट इंसर्ट किया था यूपी के अंदर, लेकिन स्टिल हम लोग वेट करेंगे। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड है, शॉर्ट टर्म में कोई मोमेंटम नहीं है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो साइडवेज है स्टॉक, थोड़ा वेट कर लो और हम लोग देखेंगे स्टॉक में क्या कर सकते हैं बाद में। और विकास इकोटेक, देखो विकास इकोटेक की बात करनी चाहिए तो विकास इकोटेक भी साइडवेज है। ओके, अगर पूछने जाए, अगर आपको एंट्री करनी है स्टॉक में तो रिजल्ट के बाद कर सकते हैं, और अगर ये फॉल कर जाता है तो दो रुपए बहुत ही बेस्ट लेवल है स्टॉक के अंदर एंट्री करने का, अगर आता है तो की बात है। बाकी मैंने आपको ऊपर के लेवल से तो एग्जिट करवाया था, ठीक है, थोड़ा वेट कर लो, कोई इश्यूज है नहीं, स्टॉक साइडवेज है और दोनों स्टॉक टाइम पास करें, आप ये समझो, ठीक है, आपका टाइम स्पेंड करे है, टाइम पास करे स्टॉक और कुछ नहीं है। ओके, तो members most of the query sort out कर दी है, और स्टिल देखो Angel BROKING का फ्यूचर पॉजिटिव है, कोई इश्यूज नहीं है, नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट भी पॉजिटिव आ सकते हैं, ठीक है, वो फ्यूचर पॉजिटिव है। एंड आखिरी क्वेरी ले लेते हैं जे एच एस की। देखो मेरे भाई, मैं ये स्टॉक बिल्कुल टच नहीं करता, ये बहुत ही बेकार स्टॉक है। मेरा व्यू पर्सनल पूछे तो एग्जिट कर लो, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म कोई फ्यूचर नहीं है जेस का, ठीक है, जे एच एस का सबसे बेकार स्टॉक है, एग्जिट टोटल। तो members most of the query sort out कर दी है, फिर कोई क्वेरी रह जाती है जरूर कमेंट कीजिएगा, आंसर देने की कोशिश करेंगे। टेलीग्राम में नहीं है, जाके जोड़ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।